आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ राजस्थान की फेमस Panchmel Dal Tadka की रेसिपी। ये पांच दालों से मिलके एक दाल बनती है, बहुत ही ज़्यादा लजीज होती है। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to ZaiQaa। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हमने यूज़ करनी है पांच तरह की दालें। यहाँ पे मैंने ले ली है Chana dal one third cup, Masoor dal one third cup, Moong dal ली है वन थर्ड Cup, Toor dal लेनी है वन थर्ड Cup और Urad dal लेनी है वन थर्ड Cup. सारी इक्वल क्वांटिटी में ले लें। और अब इन सारी दालों को पहले हमने मिक्स करना है। मैंने यहाँ पे जो Urad dal यूज़ की है वो छिलकों के साथ है, स्किन के साथ है, आप बिना स्किन वाली भी यूज़ कर सकते हो। अब इसे दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश करेंगे जब तक कि इससे क्लीन पानी ना निकले। इसके बाद हम इसे गर्म पानी में सोक करने रखेंगे, क्योंकि कुछ दालें होती है वो बहुत जल्दी बॉईल होती है, कुछ देर से होती है, तो अच्छे से सोक करेंगे तो जल्दी बॉईल भी हो जाएंगी। अब इसे गर्म पानी में आधे घंटे के लिए, एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। बिल्कुल एक घंटे के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं दाल डबल साइज़ में हो चुकी है। अब ये जल्दी बॉईल हो जाएगी, तो इसका पानी निकाल लेते हैं। तो अब हमारी दाल बॉईल होने के लिए तैयार है। इसे हम बॉईल करेंगे और फिर आगे की प्रोसेस देखते हैं क्या-क्या करना है। तो एक प्रेशर कुकर में सारी दाल डाल देंगे। नेक्स्ट अब हम इसमें पानी डालेंगे इतना जितना कि दाल अच्छे से इसमें डूब जाए। तो दो से तीन Cup इसमें मैं अंदाज़न पानी डाल रही हूँ। नेक्स्ट इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, Oil एक टेबल स्पून, हरी मिर्च एक से दो और अदरक Lahsan का पेस्ट आपने डालना है यहाँ पे वन टीस्पून। किसी भी तरह की अगर आप दाल बना रहे हो तो ये इतना सा डालें, इससे आपकी दाल बॉईल होते वक्त अच्छी खुशबू नहीं आएगी, लेकिन जब आपकी दाल बन जाएगी तो बहुत ही बेहतरीन दाल बन के तैयार हो जाएगी। इसे सॉफ्ट होने तक बॉईल करें। तो यहाँ पे हमारी दाल एकदम सॉफ्ट हो चुकी है। इसे हमने विस्क ज़्यादा नहीं करना है, लेकिन हल्का हल्का हम इसे विस्क करेंगे, बहुत ज़्यादा इसे स्मूथ नहीं बनाना है, ये ऐसी ही होती है। तो अब हमारी दाल तैयार है। तो अब इसे हम किसी बॉल में निकाल लेंगे और हम राजस्थानी दाल का जो मसाला होता है वो तैयार करते हैं। तो ये desi ghee में बनती है दाल। तो एक कढ़ाई में हम ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून घी, जीरा डाल देंगे हाफ टी स्पून, राई डाल देंगे हाफ टी स्पून और यहाँ पे डाल देंगे करी पत्ता, थोड़ा सा करी पत्ता डाल दें। नेक्स्ट हम इसमें Lahsan डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने छः से सात Lahsan ले लिए हैं जो स्लाइसेस में कट की है, इसमें डाल देंगे एक से दो हरी मिर्चें और इसे अच्छे से इसमें मिला लेंगे। इस घी में इसका गोल्डन कलर आने तक आपने इसको फ्राई करना है। नेक्स्ट हम इसमें प्याज डालेंगे। तो एक बड़ी साइज़ का प्याज ले लेना है, बारीक चॉप करके और इसमें डाल देना है। प्याज की भी रंगत चेंज होने तक आपने इसमें फ्राई करना है। प्याज जल्दी से फ्राई हो जाए जिसके लिए मैं थोड़ा सा यहाँ पे हाफ टी स्पून नमक डाल रही हूँ।
और इसका कलर चेंज होने तक इसे फ्राई करें। जब प्याज की रंगत कुछ इस तरह से हो जाए तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट वन टीस्पून, हल्दी पाउडर हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, जीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून। बस इतने ही मसाले डालेंगे, बहुत ज़्यादा इसे स्ट्रॉन्ग नहीं बनाना है, बहुत ज़्यादा लाल मसाले भी नहीं डालने वरना इससे दाल से बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आएगा। पाउडर मसाले जल जाएँगे, इसलिए मैंने हल्का सा पानी का छिड़काव कर दिया है। मैं यहाँ पे धनिया पाउडर डालना भूल गई थी, तो एक टेबलस्पून धनिया पाउडर भी डालना है इसमें। अच्छे से मिला लेना है। नेक्स्ट हम इसमें Tomato ऐड करेंगे, तो दो मीडियम साइज़ के या एक बड़ी साइज़ का Tomato अच्छा पका हुआ इसमें बारीक चॉप करके डालें। मेक श्योर कि Tomato अच्छा पका हुआ हो और साथ में थोड़ा सा पानी डाल देना है, क्योंकि हमने इस Tomato को अच्छे से गला लेना है। दाल में इसी तरह से ये रहने नहीं चाहिए। अब फ्लेम को मीडियम करेंगे, लीड रख के इसे गल जाने तक पाँच मिनट के लिए कुक करें। पाँच मिनट के बाद लीड खोल देंगे, चम्मच चलाएंगे। ये पूरी तरह से गले नहीं है, मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया। तो फिर एक बार हम इस पर लीड रख लेते हैं ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो पाँच मिनट बाद फिर मैंने लीड खोल दी और यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। चम्मच की हेल्प से इसे मैश करेंगे हम। तो हमारा ये दाल का मसाला जो है वो तैयार हो चुका है। अब हम इसमें तैयार की हुई दाल डाल देंगे। दाल डालते ही मसाले को दाल के साथ अच्छे से मिला लेंगे। फ्लेम को अभी मीडियम रखना है क्योंकि दाल बहुत ज़्यादा गाढ़ी है तो नीचे लग सकती है। तो दाल को मसाले के साथ अच्छे से मैंने मिला लिया है। नेक्स्ट हम इसमें ऐड कर देंगे Garam Masala powd वन टीस्पून। कोई भी टाइप का गरम मसाला इसमें वन टीस्पून ऐड कर देना है। कसूरी मेथी वन टीस्पून। कसूरी मेथी को इस तरह से हम इसमें क्रश करके डाल देंगे, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे इसमें। थोड़ा सा टेस्ट के हिसाब से नमक, हाफ टी स्पून मैंने नमक ऐड कर दिया। अब इन सारी चीज़ों को दाल के साथ अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे नमक चेक कर लेंगे। नमक हमने पहले भी ऐड कर लिया है, लेकिन मुझे अभी भी थोड़ा कम लग रहा है तो मैं हाफ टी स्पून नमक फिर से डाल रही हूँ यहाँ पे। आप टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। दाल बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है, थोड़ा सा पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी को मैं एडजस्ट कर लेती हूँ। आप अपने हिसाब से इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हो, लेकिन इसे थोड़ा गाढ़ा ही रखिए। अब लीड रख लेते हैं इस पर एक बॉयल आने तक। तो यहाँ पे दाल को बहुत अच्छा बॉयल आ चुका है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है दाल से। अब हम इसका राजस्थानी स्टाइल वाला तड़का तैयार करते हैं। तो तड़का भी desi ghee में ही लगता है। तो तड़का पैन में हम एक टेबलस्पून desi ghee ऐड कर देंगे।
अगर आप
आपको desi ghee का फ्लेवर नहीं पसंद तो आप Oil का यूज़ भी कर सकते हो। तो अब इसमें ऐड कर देंगे हींग हाफ टी स्पून, जीरा हाफ टी स्पून, छोटा तेज़पत्ता ऐड कर देंगे, सूखा लाल मिर्च ऐड कर देंगे। और जैसे ही ये सारी चीज़ें लाल हो जाएँ, आप दाल को एक बार मिक्स कर लें।
और जैसे ही आप दाल पे ये तड़का लगाने वाले हो, उससे जस्ट पहले आप इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दें 1 टीस्पून, ताकि हमारा तड़का लाल आ जाए। और इस पर लगा ले तड़का और तुरंत से इस पर लीड रख दें, ताकि हमारा जो दाल का फ्लेवर है तड़के का वो बाहर ना चला जाए। एक दो सेकंड के बाद लीड खोल दे और कटी हुई हरी धनिया इस पर ऐड कर दे और हल्के हल्के हाथों से आप ये तड़के को दाल में अच्छे से मिक्स कर ले। तो हमारी राजस्थानी स्टाइल Panchmel Dal Tadka बनके तैयार है। इसे अब हम सर्व करेंगे गर्मा-गर्म। दाल को सर्व करने के बाद इसका प्रेजेंटेशन के लिए अगर आप इसको अच्छे से प्रेजेंट करना चाहते हो तो थोड़ा सा Oil लेके उसमें लाल मिर्च और सूखा लाल मिर्च और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल के दाल पे तड़का लगा लें, जिससे कि आपका प्रेजेंटेशन बहुत ही बढ़िया लगेगा। थोड़ा सा हरा धनिया और ये हमारी राजस्थानी स्पेशल Panchmel Dal Tadka बनके तैयार है। आपको रेसिपी कैसी लगी अपने फीडबैक मुझे इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इंशाल्लाह फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।